हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं सब लोग बहुत बढ़िया रहोगे। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप लोग का आपके अपने YouTube channel CA Jasmeet Singh पे। तो दोस्तों फाइनली ग्रुप टू का लास्ट पेपर आ चुका है, financial management and economics for finance. मुझे पता है आप सब लोग अंदर से बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो कि जल्दी से पेपर फिनिश हो, और आप लोगों ने बहुत सारी लंबी चौड़ी लिस्ट बना रखी है जो आप लोग को पूरी करनी है after the completion of paper. जी हाँ, आपको करनी भी चाहिए, लेकिन मेरे दोस्त अभी बस थोड़ा सा अपने आप को होल्ड करो और जो मोमेंटम आपने बनाया है उस मोमेंटम में रहो। एंड ये फाइनल जो पेपर है आपका, बिलीव मी, ये आपका डिसाइडर है, ये आप लोग का ग्रुप are या पार लगा सकता है। और जो भी आप लोग के पास एग्रीगेट की प्रॉब्लम आती है वो इस पेपर से दूर हो सकती है। आप 70 प्लस इसके अंदर सिक्योर कर सकते हो। बहुत ही ज्यादा स्कोरिंग है और कंपेरेटिवली सिलेबस जो है वो बहुत कम है। डेढ़ दिन में हम आसानी से इसे रैप अप कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से आपकी स्ट्रेटेजी जो होनी चाहिए वो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं आपकी स्क्रीन पे। आज आप 28 मई को क्या करेंगे, आज आप तीन चैप्टर कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। आप लिवरेज, डिविडेंड डिसीजन और कैपिटल स्ट्रक्चर, ये तीनों चैप्टर्स को ओवर करने की कोशिश करेंगे। इनमें से थोड़ा सा भारी, थोड़ा सा इत्तू सा भारी कैपिटल स्ट्रक्चर है, लेकिन लिवरेज और डिविडेंड डिसीजन बहुत ही जल्दी हो जाएंगे। फॉर्मूला बेस्ड हैं, तीन तीन चार चार फॉर्मूलेज हैं, इन्हें आप निपटा दो। निपटाने के लिए आपका फोकस क्या होना चाहिए, आपको कोई भी रेफरेंस बुक नहीं पकड़नी है, कोई भी अपने मास्टर की किताब नहीं पकड़नी है, आपको अपने भगवान की किताब उठानी है, यानी कि आपको आईसीएआई का स्टडी मटेरियल उठाना है और उसका एक एक एग्जाम्पल, एक एक इलस्ट्रेशन, एक एक टेस्ट your knowledge का क्वेश्चन करके जाना है। कोई भी क्वेश्चन आप मिस आउट नहीं करोगे। एक एक एग्जाम्पल, एक एक इलस्ट्रेशन, एक एक टेस्ट your knowledge का क्वेश्चन आप करके जाओगे इंस्टीट्यूट के मटेरियल का। और बिलीव मी, आप एग्जाम में देखोगे कि सिमिलर क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है, बस नाम बदल गया है और फिगर बदल गई है। इवन जो स्टेटमेंट है वो as it is cut copy paste आपको मिलने वाली है। फोकस आपका क्या रहेगा, स्टडी मटेरियल के सारे क्वेश्चंस, लास्ट चार अटेम्प्ट का इंक्लूडिंग this one मई 22 का आरटीपी एंड पिछले चार अटेम्प्ट के एग्जाम पेपर्स, ये आपका फोकस होना चाहिए इस वक्त। कैलकुलेटर पे सारे क्वेश्चन सॉल्व करोगे, इंपॉर्टेंट वर्किंग नोट्स को कॉपी पे नोट आउट करके चलोगे। 28 मई का target, leverage, dividend decision, capital structure, एक एक question, I am repeating myself again and again, एक एक क्वेश्चन करके जाना है, एक भी क्वेश्चन आपको मिस आउट नहीं करना है। इसके बाद कल आप दोपहर तीन बजे तक अपना रिमेनिंग जो एफएम का पोर्शन है वो निपटाएंगे। सबसे पहले cost of capital, then capital budgeting and risk analysis and capital budgeting, then working capital estimation जिसमें ऑपरेटिंग साइकिल और करंट एसेट करंट लाइबिलिटी निकाल के वर्किंग कैपिटल निकालते हैं। वर्किंग कैपिटल एस्टिमेशन निकालेंगे। इसके बहुत ज्यादा चांसेस हैं आने के, क्योंकि लास्ट एग्जाम में डेटर्स मैनेजमेंट पे भी क्वेश्चन आ चुका है, कैश बजट पे भी क्वेश्चन आ चुका है। तो डेटर्स मैनेजमेंट और कैश बजट पे इस बार क्वेश्चन आने के चांसेस ना के बराबर हैं, तो उसे आप सबसे बाद में भी करोगे तो भी चलेगा। तो सबसे पहले कॉस्ट ऑफ कैपिटल निपटाओ, कैपिटल बजटिंग निपटाओ, रिस्क एनालिसिस कैपिटल बजटिंग निपटाओ।
वर्किंग कैपिटल एस्टिमेशन निपटाओ, रेशियो एनालिसिस निपटाओ, एंड then आप डेटर्स मैनेजमेंट और कैश बजट के क्वेश्चन स्टडी मटेरियल से देख के चले जाओ। इनसे मैं बार बार बोल रहा हूं, आने के चांसेस ना के बराबर रहेंगे। क्लियर? तीन बजे तक का आपका टारगेट है कि आपने अपनी एफएम निपटा लेनी है। तीन बजे तक एफएम निपट गई, उसके बाद आप उठाओगे इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस, और इकोनॉमिक्स ऑफ फाइनेंस में भी पंद्रह नंबर तक का प्रैक्टिकल पोर्शन आता है, तो सबसे पहले प्रैक्टिकल क्वेश्चंस को निपटाना शुरू करोगे। नेशनल इनकम वाले questions, aggregate demand, aggregate supply वाले क्वेश्चंस, मनी वाले क्वेश्चंस, इनको आप वाइंड अप करोगे सबसे पहले। इसको जब आप वाइंड अप कर लोगे देन आप अपनी थ्योरी रिवाइज करना शुरू करोगे, और केवल और केवल आपको थ्योरी रीड करनी है दो से तीन बारी, ठीक है। रट्टाफिकेशन पे टाइम मत खराब करना, हाय हमको याद नहीं हो रहा वर्ड टू वर्ड, कोई दिक्कत नहीं है। एग्जाम में जब तुम देखोगे तो तुम अपने आप से आंसर बना पाओगे। मैक्सिमम इकोनॉमिक्स के अंदर तीन से चार नंबर का क्वेश्चन आता है, टू द पॉइंट आपको आंसर लिखना है, कोई दिक्कत नहीं है, बना ले जाओगे, राइट। सिर्फ और सिर्फ आपको बस थ्योरी को दो से तीन बार रीड करना है। कोशिश करना कि रात को बारह एक बजे तक तुम्हारा इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस पूरा निपट जाए, जो कि मुझे पता है इजीली आप वाइंड अप कर लेंगे। अगर आपने पहले एक दो बार पढ़ रखा है तो आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। एंड then थर्टीएथ को सुबह उठ के अपने आरटीपीस एंड एमटीपीस को गो थ्रू कर लेना, और जो भी तुमने इंपॉर्टेंट चीजें मार्क कर रखी हैं, फॉर्मूलाज को रिवाइज कर लेना, कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज कर लेना, और कोई एक आध चीजें तुम्हारी मिस आउट हो रही हैं तो उसे रिवाइज कर लेना। और एफएम की थ्योरी के लिए भी मैं आपसे बोलूंगा कि पिछले चार अटेम्प्ट के आरटीपीस की थ्योरी और करंट अटेम्प्ट के आरटीपी की थ्योरी कर जाओ, आपकी एफएम की थ्योरी नाइंटी परसेंट वहीं से आ जाएगी, राइट। तो मेरे हिसाब से this is the best strategy. मैं अगर आपकी जगह पर होता तो मैं इसी को फॉलो करता, एंड I am sure कि ये स्ट्रेटेजी ऐसी है जो हमें इजीली सेवेंटी प्लस स्कोर करा सकती है। एफएम के अंदर सेम क्वेश्चंस आते हैं बेटा, एज इट इज रखे रखा क्वेश्चन आते हैं, पूरे पूरे मार्क्स आप फेच कर सकते हो, छोटी सी भी मिस्टेक मत करना, right. All the very best. अच्छा, एक इंपॉर्टेंट चीज, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने सारे अपने जो क्लासेस कंडक्ट करी थी रिवीजन वाली यूट्यूब पे, उनका एक प्लेलिस्ट बना के डाल दिया है। प्लेलिस्ट मैंने बना के डाल दिया है, वो प्लेलिस्ट को जरूर कर लेना आपको अगर प्रॉब्लम आ रही है तो, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चंस करने में दिक्कत आ रही है, खुद से आपके क्वेश्चंस नहीं बन रहे हैं, तो आप उसके थ्रू स्टडी मटेरियल के सारे क्वेश्चंस कवर अप कर सकते हो, राइट। मिलता हूं दोस्तों आपसे जल्दी। All the very best, take care, bye bye, have a nice day.